स्वागत है आपका current affair with Akarsh में। आज की 28वीं क्लास 2 सितंबर 2023 के current affair और उनसे जुड़े हुए static GK को देखेंगे। वीडियो के लास्ट में आज के इतिहास को जानेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन की ओर। Question number one, Aditya L one को सूर्य पर पहुंचने में कितना समय लगेगा? तो सही आंसर है ए 125 दिन। ऑप्शन नंबर ए लगभग 125 दिन लगेंगे। Aditya L1 के बारे में और जानते हैं। भारत के पहले अंतरिक्ष आधारित सौर मिशन Aditya L1 को 2 सितंबर 2023 को ग्यारह बज के पचास मिनट पर लॉन्च किया जाएगा। Aditya L1 को लैग्रेज बिंदु यानी एल वन जो पृथ्वी से लगभग 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर भेजा जाएगा। पृथ्वी से लैग्रेज पॉइंट यानी एल वन तक पहुंचने में लगभग 125 दिन लगेंगे। मिशन की अवधि 5.2 ईयर होगी। लॉन्चिंग भार 1475 किलोग्राम है और पेलोड का भार 244 किलोग्राम है। Rocket P S L V XL C fifty seven का यूज़ किया जाएगा। लॉन्चिंग साइट सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है श्रीहरिकोटा। Aditya L1 सूरज के कोरोना, सूरज की फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर, सौर उत्सर्जन, सौर हवा यानी फ्लेयर्स और कोरोनल मास इंजेक्शन का अध्ययन करेगा। इसमें सात पेलोड होंगे। चलिए अगले चल क्वेश्चन पे। Question number two, Asia cup का पहला match भारत और pakistan के बीच में किस स्टेडियम में खेला जाएगा? सही आंसर है D Pallekele international cricket stadium Sri Lanka. Bharat के प्रमुख स्टेडियम को देखते हैं। cricket स्टेडियम को मौलाना आज़ाद स्टेडियम श्रीनगर में है। शेर कश्मीर स्टेडियम श्रीनगर में है। अरुण जेटली cricket स्टेडियम दिल्ली में है। भूपेन हजारिका स्टेडियम गुवाहाटी में है। सवाई मानसिंह cricket स्टेडियम जयपुर में है। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय cricket स्टेडियम हैदराबाद में है। चिदम्बरम cricket स्टेडियम चेन्नई में है और लाल बहादुर शास्त्री cricket स्टेडियम हैदराबाद में है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Question number three, Miss Earth India 2023 का ताज किसने जीता? सही आंसर है B Priyan Sen. Option number B Priyan Sen ने जीता। मिस अर्थ इंडिया राजस्थान के जयपुर की रहने वाली 20 वर्षीय छात्रा प्रियन सेन ने जीता। ये मिस अर्थ इंडिया का लोगो है। गठन 2010 में हुआ। मुख्यालय दिल्ली में है और राष्ट्रीय निदेशक दीपक अग्रवाल हैं। दिसंबर में मिस वर्ल्ड 2023 की मेजबानी कश्मीर करेगा। ये मिस वर्ल्ड का लोगो है। गठन 27 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे, संस्थापक एरिक मॉर्ले, मुख्यालय लंदन इंग्लैंड में है, अध्यक्ष जूलिया मॉर्ले। इससे पहले उन्नीस सौ छियानबे में भी भारत में इसका आयोजन हुआ था। पहली बार सन उन्नीस सौ इक्यावन में स्वीडन की कुकी हेकेनसन ने जीता। अब तक छह भारतीय मिस वर्ल्ड बन चुके हैं। रीता फरियार पारवेल उन्नीस सौ में, ऐश्वर्या राय उन्नीस सौ चौरानबे में, डायना हेडन उन्नीस सौ सत्तानवे में, युक्ता मुखी उन्नीस सौ निन्यानवे में, प्रियंका चोपड़ा 2000 में और मानुषी छिल्लर 2017 में। क्वेश्चन नंबर फोर, pakistan में भारत की पहली महिला प्रभारी कौन बनी? तो सही आंसर है C Geetika Srivastava. Option number C Geetika Srivastava पहली महिला प्रभारी बनी है pakistan में। हाल ही में हुए नियुक्त राजदूत और उच्चायुक्त को देखेंगे। Armenia Nilakshi Saha Sinha, Azerbaijan Sreedharan Madhusudan, Botswana Kumar Bharat Kumar Kothati, Indonesia Sandeep Chakravarti, Saudi Arab Suhail Azaz Khan, दक्षिण अफ्रीका प्रभात कुमार, मार्शल आयरलैंड गणराज्य सेबी जॉर्ज, लाओ पीपल्स लोकतांत्रिक गणराज्य Prashant Agarwal, Uganda Upendra Singh Rawat, Australia Philip Green, Panama Sumit Seth, Lithuania Devesh Uttam, Somalia Namgay Khampa, Syria doctor Irshad Ahmad. चलिए pakistan के बारे में जान लेते हैं। राजधानी इस्लामाबाद है। राष्ट्रीय भाषा यहाँ पे उर्दू और अंग्रेजी है। राष्ट्रपति आरिफ अलवी हैं। मुद्रा पाकिस्तानी रुपया है। ये pakistan का नेशनल एम्बलम है और ये वहाँ का फ्लैग है। ये pakistan का मैप है। इसके पड़ोसी देश भारत, ईरान और अफगानिस्तान है। मुद्रा पाकिस्तानी रुपया है। कार्यवाहक प्रधानमंत्री अनवर उल हक करार हैं। ऊपरी सदन सेनेट है और निचली सदन national assembly. Question number five, Bharat का नया युद्धपोत महेंद्रगिरी को मुंबई में किसने लॉन्च किया? सही आंसर है ए सुदेश धनखड़। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की पत्नी सुदेश धनखड़ ने किया। प्रोजेक्ट 17 के के बारे में जान लेते हैं। प्रोजेक्ट 17 के 17 अल्फा फ्रिगेट को भारतीय नौसेना द्वारा 2019 में लॉन्च किया गया था। इस परियोजना को भारत के रक्षा बलों द्वारा स्टील गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट की एक श्रृंखला के निर्माण के लिए लॉन्च किया गया था। इसका निर्माण वर्तमान में दो कंपनियां मझगांव डॉक शिपयार्ड और Garden Reach shipyard and engineers द्वारा किया गया। इसका बजट 25,700 करोड़ है। प्रोजेक्ट 17 ए के तहत लॉन्च किए जाने वाले फ्रिगेट्स नीलगिरी 2019 में लॉन्च होगा, उदयगिरी 2022 में, तारागिरी 2022 में, महेंद्रगिरी 2023 में, हिमगिरी 2020 में, दुनगिरी 2022 में और विंध्यगिरी 2023 में लॉन्च किए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पाँच हज़ार नौ सौ तिरसठ करोड़ में बीसीसीआई के टीवी और डिजिटल मीडिया राइट्स किसने खरीदे? तो सही आंसर है वाईकॉम 18। बीसीसीआई के बारे में जान लेते हैं। ये बीसीसीआई का लोगो है। स्थापना दिसंबर 1928 को हुई। अध्यक्ष रोजर बिन्नी हैं। सीईओ हेमांग अमीन है और उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला हैं। सचिव जय शाह हैं और पुरुषों के कोच राहुल द्रविड़ हैं। बीसीसीआई ने साइन की बड़ी डील, हर match में 4.2 करोड़ रुपए देगा title sponsor IDFC first bank.
क्वेश्चन नंबर सेवन, आधार से जुड़ा जन्म पंजीकरण शुरू करने वाला पूर्वोत्तर क्षेत्र का पहला राज्य कौन बना? सही आंसर है बी नागालैंड, और ये नागालैंड के मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो की तस्वीर है। ये नागालैंड का एम्बलम है और ये मैप। इसके पड़ोसी राज्य अरुणाचल प्रदेश, असम और मणिपुर हैं। एक इंटरनेशनल बाउंड्री म्यांमार से लगती है। नागालैंड का गठन 1 दिसंबर उन्नीस को हुआ, असम से अलग होके। राजधानी कोहिमा है। जिलों की संख्या 16 है और राज्यपाल ला गणेशन है। मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो हैं और उप मुख्यमंत्री टी आर जेलियांग और यांग थुगो पैटन है। दो मुख्यमंत्री हैं। विधानसभा की यहाँ पे 60 सीटें हैं। लोकसभा और राज्यसभा की यहाँ पर एक एक सीटें हैं। क्वेश्चन नंबर एट, पैंसठवें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 किस भारतीय को मिला? तो सही आंसर है A doctor Ravi Kannan R. Ramon Magsaysay पुरस्कार के 2023 के बारे में जानते हैं। इसे एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। 2023 का पैंसठवां संस्करण था। रेमन मैग्सेसे फिलीपींस के सातवें राष्ट्रपति थे। इन्हीं के नाम पर यह पुरस्कार दिया जाता है। ये इस पुरस्कार की तस्वीर है। पहला अवार्ड उन्नीस सौ अट्ठावन में दिया गया। पुरुषों में एक प्रमाण पत्र, दिव्यांगत राष्ट्रपति की छवि वाला एक पदक और पचास हजार अमेरिकी डॉलर का नगद पुरस्कार दिया जाता है। 2023 का पुरस्कार कोवरी चंदन बांग्लादेश के और जूरेनिया लेसमो तिमोर लिस्ट के और मरियम कोरोनेल फेरर फिलीपींस के और डॉक्टर रवि कन्नन आर भारत की दिया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में किस देश में चुनाव में धांधली का आरोप लगाकर सेना ने तख्ता पलट कर दिया? सही आंसर है ए गैबॉन। गैबॉन में भी तख्ता पलट हो गया। Question number ten, railway board की पहली महिला उपाध्यक्ष कौन बनी? तो सही आंसर है बी जय वर्मा सिन्हा, और ये जय वर्मा सिन्हा की तस्वीर है। चलिए आज ये रेलवे के बारे में जान लेते हैं। ये भारतीय रेलवे का लोगो है। मुख्यालय रेल भवन नई दिल्ली में है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव है। आईआरसीटीसी के अध्यक्ष और सीईओ जय वर्मा सिन्हा बनी है। रेलवे से जुड़े Current Affair को देखेंगे। भारतीय रेलवे 5G स्टेट बैंक के लिए आईआईटी मद्रास से समझौता किया। 508 स्टेशनों को वर्ल्ड क्लास बनाने के लिए 4000 करोड़ रुपए की परियोजना शुरू। पहला फेज शुरू किया गया है एक सौ उनतालीस स्टेशनों के लिए। मध्य प्रदेश का नया अमरावती रेलवे स्टेशन पहला पिंक स्टेशन बना। चलिए आ जाते हैं आज के इतिहास की ओर। आज ही के दिन 1573 में अकबर ने अहमदाबाद के निकट एक निर्णायक युद्ध में विजय हासिल करके गुजरात पर कब्जा किया और इस जीत की खुशी में बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया। आज ही के दिन 1975 में पहले अमेरिकी युद्धपोत हाना का जनरल जॉर्ज वॉशिंगटन ने जलावतरण किया। आज ही के दिन 1806 में भूस्खलन के कारण स्विट्जरलैंड में कई शहर बर्बाद हो गया और चार सौ सत्तावन लोगों की मौत हो गई। आज ही के दिन 1945 में जापान द्वारा हार स्वीकार कर लिए जाने के बाद छः वर्ष तक चला दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो गया। आज ही के दिन 1946 में जवाहरलाल नेहरू के उपसभापति में अंतरिम अंतरिम भारत सरकार का गठन हुआ। आज ही के दिन उन्नीस उनहत्तर में अमेरिका के न्यूयॉर्क में पहली ऑटोमेटिक टेलर मशीन यानी एटीएम को दुनिया के सामने पेश किया गया। आज ही के दिन उन्नीस सौ अट्ठानबे में पायलट रहित प्रशिक्षण विमान निशांत के सफलतापूर्वक उड़ान भरी। आज ही के दिन 1999 में भारतीय तैराक बुला चौधरी इंग्लिश चैनल को दूसरी बार पार करने वाले प्रथम एशियाई महिला बनी। Thank you very much. अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।